अस्सलाम वालेकुम viewers, welcome back to my channel life with Madiha में आपको वेलकम है। उम्मीद करती हूँ आप सब ठीक होंगे। मैं भी अल्हम्दुलिल्लाह बिल्कुल ठीक हूँ। तो आज हम बनाने लगे हैं जी ज़्यादा क्वांटिटी में recipe. तो आज बना रही हूँ जी मैं chicken bread. Chicken bread बना रही हूँ, जिसके लिए मैंने चिकन को कर रही हूँ जी अच्छी तरह से वॉश। तो इसके साथ बताती चलूँ, चैनल पे नए हैं तो जल्दी जल्दी से चैनल को कर लें जी सब्सक्राइब और बेल आइकन के बटन को ज़रूर प्रेस किया करें। इससे नई आने वाली वीडियो सबसे पहले आप तक पहुंचने वाली है। वीडियो को लाइक ज़रूर किया करें और शेयर भी कर दिया करें और प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करें। आपको इंशाल्लाह यहाँ पे बहुत बहुत अच्छी अच्छी वीडियोस मिलने वाली हैं। तो recipe करते हैं जी अब स्टार्ट। चिकन को देख लें अच्छी तरह से मैंने वॉश कर लिया है, तो मैंने कहा चलें आपको भी करीब से भी दिखा देती हूँ। ये देख लें चिकन, तो बोनलेस ही मैंने चिकन लिया था, हड्डी वाला भी आप ले सकते हैं, लेकिन बोनलेस ठीक है कि फटाफट से उसमें जितनी हड्डियाँ निकल जाती हैं, तो चलें बोनलेस ही ठीक है। इसको मैंने सिंपल नमक डाल के करने रख दिया जी बॉयल। अब यहाँ पे मैं कटिंग कर रही हूँ जी प्याज। ये जितनी स्पीड में दिखा रही हूँ इतनी स्पीड में मैं प्याज कटिंग <laughs> कर नहीं रही, ये मैंने वीडियो की स्पीड ज़्यादा तेज़ की हुई है। मैंने कहा इतनी लंबी वीडियो बनाने से कुछ नहीं होगा, आप लोग बोर ना हो जाएँ, तो मैं बोर बिल्कुल नहीं करना चाहती, इसलिए मैंने वीडियो की स्पीड तेज़ की हुई है कि फ़टाफट से मैं आपको दिखा दूँ। मैंने यहाँ पे प्याज कटिंग कर ली है। तो यहाँ पे मेरे पास चार किलो प्याज थे और मेरे पास चिकन है जी तीन किलो, बोनलेस तीन किलो चिकन है। और यहाँ पे मैंने साथ में ली हुई है जी एक किलो मैंने शिमला मिर्च मंगवाई थी। मैंने कहा चलें इसका भी बीच में टच दे देते हैं, पता नहीं सबको पसंद आए ना आए। पहले सोचा था गाजरें भी इसमें ऐड कर देती हूँ, फिर मैंने सोचा गाजरें रहने देती हूँ, पता नहीं उससे क्या होगा क्या नहीं। तो अभी प्याज को देख लीजिए, शिमला मिर्च को मैंने इस तरह से बारीक भी कटिंग की है और प्याज को देख लीजिए इस तरह से मैं चॉप कर रही हूँ। तो ये इस तरह से करके सारे प्याज को, तो माशाल्लाह से काफ़ी क्वांटिटी थी तो मैं थक गई थी, इसको मुझे बनाने में दो दिन लगे हैं। ये देखिए जी इस तरह से चॉप कर लेना प्याज को और शिमला मिर्च कटिंग कर लेनी है। अब यहाँ पे चिकन है जी, चिकन बॉयल होके आ गया है। इसकी यखनी आप रख लीजिएगा, अगर बच गई है तो। वैसे मेरी एक गिलास के पास ही बची थी तो वो मैंने रख लिया। मैंने कहा किसी भी सूप में या किसी भी अगर कोई आप राइस बनाते हैं उसमें डाल लीजिएगा। और ये देखिए इस तरह से चिकन के बड़ेशे कर लिए हैं। और यहाँ पे माशाल्लाह से Rabi ul Awal है तो बच्चों के लिए Rabi ul Awal पे मैं Bread Bread Rolls बना रही हूँ। सबके कपड़े मैंने कर दिए हैं जी प्रेस। और माशाल्लाह से अब फटाफट से मैं दोबारा आ गई हूँ किचन में, थोड़ा सा रिलैक्स कर लिया था कि एकदम से ज़्यादा काम करूँगी तो थक ना जाऊँ। तो अब यहाँ पे कढ़ाई में देखे जी डाल दिया जी मैंने ऑयल। ज़्यादा ऑयल नहीं इसमें डलता, कम ही इसमें ऑयल डलता है। सिर्फ इतना ऑयल डाला था जिसमें देखे जी मैं प्याज और शिमला मिर्च को बस सोते कर लूँ। बस इस तरह से करना है, हल्का सा इसका कलर चेंज करना है आपने, बिल्कुल इसको फ्राई नहीं करना। इसी में शिमला मिर्च भी सॉफ्ट हो जाएगी और प्याज भी हो जाएगा। ये देख लें इसको मैं कर रही हूँ, हालांकि माशाल्लाह से काफ़ी कहते हैं ना शिलिंग हो गया पानी इसका, इसी के पानी से खुश्क हो गया। अब इसमें मैंने डाल दिया है जी मैदा, तो एक कप के पास इसमें मैदा डलेगा। तो अभी मैंने डाला है थोड़ा सा, थोड़ा सा थोड़ा थोड़ा सा करके मैं और डालती रहूँगी। और साथ में मैं डाल रही हूँ इसमें दूध और ऊपर से डाल दीजिए। देखिए मैंने जो कहते हैं ना सूख कुटी हुई लाल मिर्च, ओरिगानो, नमक, चिली सॉस और साथ में जो होती है ना चिली गार्लिक टमाटो केचप, मैंने वो भी इसमें ऐड किया है। तो अब आप चख लीजिएगा, अगर नमक या मिर्च कम है तो आप उसमें और भी ऐड कर दीजिएगा। मैंने चखी थी, मुझे थोड़ी सी कम लग रही थी, मैंने इसमें काली मिर्च और नमक इसमें और ऐड कर दिया है। आप अपने टेस्ट के हिसाब से कम या ज़्यादा कर सकते हैं। और ये देखिए जी, मैंने चिकन को श्रेड कर लिया था, इसको रेशा रेशा कर लिया था। थोड़ा थोड़ा सा करके इसमें ऐड कर रही हूँ। एक दस जब एक दफ़ा से सारा चिकन ही इसमें डलने वाला था। तो मुझे लग रहा था मेरी जो कढ़ाई है ये मुझे छोटी लग रही थी, लेकिन मैंने कहा अब क्या करूँ, इसमें शुरू कर दिया हुआ है तो अब इसी में ही मैंने इंशाल्लाह डन करना है। यहाँ पे अब डो की तैयारी हो रही है, देख लीजिए मैंने पाँच किलो लिया था जी मैदा, जिसमें ईस्ट के मैंने तीन साशे डाले थे, एक कप ऑयल था, पूरा एक जग दूध था, उसके साथ नौ चम्मच मैंने डाले थे चीनी और नौ ही मेरे ख्याल से मैंने डाले थे नमक के। उसके बाद अच्छी तरह से आपने कोशिश करना है, जितनी अच्छी आप डो गूंदेंगे उतनी अच्छी आपकी ब्रेड बनेगी। तो इसलिए मैंने इसमें थोड़ा सा धनिया भी ऐड कर दिया था, मैंने कहा था चलें अच्छा लगेगा, लेकिन जब ब्रेड बनी थी इसमें धनिया इतना नज़र नहीं आ रहा था। मेहनत काफ़ी हुई थी क्योंकि उसको माशाल्लाह से ज़्यादा क्वांटिटी थी, गूंदने में काफ़ी टाइम लग रहा था। तो ये मैंने बनाने थे Rabi ul Awal की सुबह, तो Rabi ul Awal की शाम को ही मैंने सारी तैयारी कर ली थी। आटा भी मैंने शाम को गूंद के रखा था रात के साढ़े दस ग्यारह बजे के पास। और साथ में ये देखें ऊपर से मैंने अब इसको कर दिया जी अच्छी तरह से कवर। और इधर देखें जी बैटर का भी जो मैंने दूध डाला था, अब सब कुछ मिक्स हो गया, अब डन हो गया था। अब सुबह सुबह मैं उठ गई हूँ, मेरे ख्याल से सात तीस पैंतीस हो रहे हैं जब मैं उठी थी। तो ये अब मैंने कहा चलें भाई सेन में ही बैठ जाती हूँ। माशाल्लाह से मौसम बहुत अच्छा था Rabi ul Awal वाले दिन। तो ये देखें जी आटा आप देख रहे हैं, रात को दिखाया था आपको मैंने कितना था, और माशाल्लाह से बहुत ही माशाल्लाह से प्यारा राइज़ हुआ हुआ था। तो बस यही है, डो को अच्छी तरह से आपने ना इसको मलोना है, जितनी अच्छी तरह से आप मलोएंगे ना उतनी ही अच्छा तरह ना आटा गूंदा जाएगा। ज़्यादा शायद तेज़ी से बोल रही हूँ तो मुझे लग रहा है मुझे सांस चढ़ है। यहाँ पे मैंने ना अंडे लिए लिए थे चार, उसमें दूध मिक्स करके रख लिया है। सफ़ेद तिल आपको चाहिए होंगे, तो मैं ये बाहर सेम में ही बैठी थी कि यहाँ पे बैठ के तो मैंने कहा चलो मैं बेल लूँगी और रोल यहाँ पे बैठ के बना लूँगी। लेकिन मैंने बस ये एक आधी बस बनाई थी, लेकिन क्योंकि ना ज़मीन पे बैठ के बहुत मुश्किल हो रहा था करने करना, तो मैं उसके बाद ना किचन में ही भाग गई थी। तो यहाँ पे दिखा देती हूँ आपको, लेकिन पूरा नहीं दिखा सकी थी। किचन में जो जाके बनाती हूँ वहाँ पे आपको दोबारा मैं पूरा दिखा देती हूँ। यहाँ पे देखिए जी अंडे की सारी मैंने लेयर लगा ली है और इस तरह से रोल को कट कर लेना है और जो बंद की है साइड वो वाली आपने इसकी नीचे कर लेनी है। तो यहाँ पे अंदाज़न आपने पहले छुरी से निशान लगा लेना, फिर आपने कटिंग करनी है, नहीं तो ये ना होगा कोई बड़ा कोई छोटा बन जाएगा, ऐसे हो जाएगा। ट्रे में डाल के सारे रोलों को तो फटाफट से ना ये देखिए जी ऊपर मैंने अंडा लगा दिया था और साथ में ऊपर तिल लगा दिए थे। पूरा प्रोसीजर नहीं दिखा सकी अभी मैं किचन में अब ये दोबारा बनाने लगी हूँ। मैंने कहा भाग जाओ भाई किचन में, किचन में ठीक है, खड़े होकर मुझे काम करने की आदत है, बैठ के बिल्कुल भी मुझसे काम नहीं होता। <clears throat> तो अब यहाँ पे मैं बना रही हूँ जी रोल, देख लें आप माशाल्लाह से ज़मीन पे बैठने से ना बिल्कुल भी सही नहीं, इनकी शेप भी नहीं ठीक आ रही थी। तो अब यहाँ पे माशाल्लाह से मैं ट्रे में बना रही हूँ। ट्रे में मेरे ख्याल से आठ तो कम से कम एक ट्रे में मेरे रोल आ रहे थे। तो बनाने में तो सब कुछ मैंने रेडी किया हुआ था, वो तो जल्दी जल्दी से रेडी हो गया था, लेकिन बेक करने की वजह से क्योंकि एक ट्रे में मेरे आठ ही आ रहे थे तो ओवन तो बस इतना ही था, तो उसकी वजह से मुझे काफ़ी तीन चार घंटे लग गए थे।
इसको बेक करने में। ये देख रहे हैं, मैंने कहा तीसरी दफ़ा भी बेच देती हूँ ताकि ये ट्रे पूरा फुल हो जाए। तो मैंने कहा आपको भी एक दफ़ा ये ट्रे सारा दिखा दूँ। तो माजरत अगर आपको लगे कि ज़्यादा लंबी वीडियो हो रही है या एक ही चीज़ दिखा रही हूँ तो लेकिन मैंने कहा आपको एक दफ़ा पता चल जाए कि क्या प्रोसीजर है, क्योंकि वो मुझे लग रहा था कि सही तरह से नहीं हुआ। ये देख अंदाज़ा ना मुझे कर कर के ना अंदाज़ा हो गया था कि भाई रोल को कितनी साइज़ का मैंने कटिंग करना है। अच्छा वो जो दूध और अंडा मैंने मिक्स किया था वो मैं Bread Rolls के अंदर लगा रही थी, ऊपर सिर्फ मैं खाली अंडा लगा रही हूँ, ठीक है। ब्रश के साथ आपने ऊपर सिर्फ अंडा लगा लेना है और साथ में ऊपर देखिए जी मैं सफ़ेद तिल मैंने थोड़े थोड़े से ऊपर स्प्रिंकल कर दिए, मैंने कहा ज़रा प्यारे लगते हैं जब कलर आएगा। इसको ओवन में आपने बेक कर लेना, बीस से पच्चीस मिनट लगते थे एक दफ़ा ब्रेड को बेक होने में। तो देखिए जी जब ये बेक होके बाहर आएगी फ़ौरन अभी ट्रे में पड़ी है, गरम गरम है, ऊपर मैंने इसके लगा दिया जी। आप देसी घी भी लगा सकते हैं, आप ऊपर मक्खन भी लगा सकते हैं। उसके बाद थोड़ी देर आपने इसको किसी भी शॉपिंग बैग में कवर करके रखना है। तो माशाल्लाह से Rabi ul Awal था तो आज हमने बिरयानी की देग भी बनवाई हुई थी, तो अब उसकी डिस्ट्रीब्यूशन का समय अमल चल रहा है। तो ये डब्बे सारे पैक हो रहे हैं, तो फटाफट से पैक करेंगे और इनको डिस्ट्रीब्यूट करेंगे। तो मैं बताना बिल्कुल भूल गई, माजरत। Rabi ul Awal आप सबको बहुत बहुत मुबारक। तो जी सारे अब ये देख लें पैक हो गए हैं। तो दोबारा मैं आपको रिमाइंड करवा देती हूँ, ये देखिए जी माशाल्लाह से इनके कलर। तो चैनल पे नहीं है तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें, इंशाल्लाह आपको यहाँ पे बहुत बहुत अच्छी वीडियोस मिलने वाली हैं। और वीडियो को लाइक शेयर भी कर दिया करें अपने फ्रेंड्स के साथ, बेल आइकन का बटन को ज़रूर प्रेस करें, नई आने वाली वीडियो सबसे पहले आप तक पहुँचने वाली है। तो इस तरह से हम रोल पैक कर रहे थे और बिरयानी भी इस तरह से पैक कर रहे थे। तो बस माशाल्लाह से ये हमारे इधर ही माशाल्लाह से जुलूस होता है, तो मैं बच्चे थोड़ी सी वीडियो इसमें बना के लाए थे जो मैंने अपनी वीडियो में ऐड की है। तो वीडियो ज़्यादा लंबी हो तो माजरत, इसी के साथ इजाज़त चाहती हूँ। तो माशाल्लाह से रोल और बिरयानी बहुत टेस्टी थी, आप भी रोल ज़रूर ट्राई कीजिएगा। बहुत सारी दुआ में मुझे याद रखिए, जल्दी हाजिर होंगी। अल्लाह।